कि वड़ा मोग स्टार्ट करें साथ सप्लाइए अगेन लोग जानते हैं कि डिमांड का उल्टा होता है इसकी और कॉंटिटी की प्राइज और कॉंटिशन्जिप डारेंट होती है फिर भी हम सप्लाइच स्टार्ट करता हूं डेफिनिशन पूरी बढ़ो माँँ पहले आप स इस प्राइस ज्यादा सब्सें अखरेंगा स्भी कि लोगा तो दूह आमेश ओतनी इन्मेलश ज्यादा best जब उसका profit क्या होता है बेटा maximum उसका profit होता है maximum तो जितनी price ज्यादा हो दी उतना मेरा profit ज्यादा जितना मेरा profit ज्यादा उतना मेरा supply ज्यादा अब अगर मैं बात करूं price और quantity की किये हर्षिद खर्षिद भी आलो बेचता है चेशा है जब बारह रुपर किलो आलो होते हैं, तभी पच्छीस किलो आलो बेचना पसंन करता है। तो कैसा आपका supply अलाग है? मेरा A supply करभ है ऐरा S.S करब 20 supply करभ है u उसका supply चरह है और apple si dh भात है, मैं फाइल 5 डिब सकीलो भिचना पसंन करता हूं, 5 connect better आपके में चैनले ही अप्षांविश कोणता हूँ और शाहिए 10 और मैं तीस पाइस किलो बेचना पसंद करता हूँ मैं इसके बारे मता हूँ तो पांच विपने सिर्फ 3 किलो टा 10 विश्ता है तो यह इसका सप्लियका वैजिस ऐस सप्लायक वे टा एन टिस इस वी सब्लाय कर यह तुम्हारा एका सप्लाय कर अगया पर सफ जॉप यह बियुट कर जो मार्केट में वहीं मैं बहुत प्लस सेलर तो बताओ पांच अलूंक किता रहा दस प्लस टीन किता हो गया तेरा हम दोने ही यह मार्केट में यह पा रहा है मैं बात करता हूँ आठ रुपे पर हम़रां कितना हुगा पिस प्लस पंदरह इस उकल कितना हुग पैटा शयद डस फुर्ब कितना हुगा थीच ulb ऴीज प्लस पीज इस पुल टुप्चास किरान ए फचास प्लस बच्चिस पिजब कितना हाुगा 75 is equal to 75 तो सरी यह क्या बन रहा है market supply curve market supply curve थोड़ा सा flatter होगा because market takes more time to respond than an individual market takes more time to respond than an individual अब यहां से तरह supply शुरू होता है supply मतलब producer point मतलब तू consumer बन के नहीं सोचेगा तू producer बन के सोचेगा price जतनी ज़्यादा उतनी तरी quantity ज्यादा उतनी तेरी quantity ज्यादा बेजने के इच्छा होगी तो बनाओ supply refers to supply refers to different quantities of a community supply refers to different quantities of a community that a producer is able and willing to sell at all possible prices at a particular point of time supply refers to different quantities of a community that a producer is able and willing to sell and all possible prices at a particular point of time बोलो यहां तक कोई doubt है कि बटा यह supply हो गया यह supply का हो गया और यह क्या हो गया तुम्हारे पास quantity demanded increases with the increase in price quantity demanded decreases with the decrease in price A quantity demanded increase with the increase in price अगर में एक लेवल तेज ले और आगे चलू तो से मुझे बता वाट आपकर्स अफेक्टिंग सप्लाइब इस अफेक्टिंग सप्लाइब अपना हुआ है तो बटा मेरा एक गोर्ड बना हुआ है मैं बोलों पी पी आर पी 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 आर पी जी जीपी टीटी पी एनफ एफ पी अगर चीज की पड़ेगी तो उसका सप्लाइब बढ़ जाएगा प्राइस कम तो सप्लाइब भी क्या किया हो जाएगा कम बेटा बिटा हाया प्राइस दिरोस इन सप्लाइब आधा हाया प्रॉएर प्रॉफिट अगर्स अगर्टुदों टा। फ्लान, ईस एबल टो अचीव मैक्सीमम प्रॉफित। तो प्राइज बड़ेगी तो इस प्लाइज भी बड़ेगा, प्राइज कम तो प्लाइज कम यूद्त हुज़त अगर मैं ते पर बता हूं तो बता हुद को बता हुद उन तो तो वह आपिछ उनुझट price of tea, when price of tea increases, when price of tea increases, tea becomes more profitable, tea becomes more profitable for producer. producer अगर मैं ते को बता हूँ तो producer will be able, producer will be able to sell, it will be motivated to sell more of tea, more of tea and less of coffee तो producer के लिए tea क्या हो जाएगी बटा, profitable इसलिए supply of coffee क्या कर देगा, कम और वो पूरा ही क्या सब लगा देगा, tea तो मैं बात बता रहा हूँ, when price of tea increases, tea becomes more profitable for producer, क्योंकि tea जादा profitable होगी, इसलिए producer will be willing to sell more of tea and less of coffee hence, demand for coffee demand for coffee decreases अब बटा, on the contrary है का समझा हूँ, यह की याद कर देगा देगा, अब प्राइज of tea का होगी, तो supply of coffee बढ़ जाएगा, तो क्यों तो मैं बटा, बहुत ऐसी है, when price of tea decreases tea becomes more की less, tea becomes less profitable for producer producer will be motivate to sell more of coffee and less of tea hence, demand for coffee decrease, hence demand for tea decreases तो अगर tea के भाव कम हो जाएगे तो supply of coffee supply of coffee क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा अगर tea के भाव कम होंगे, तो supply of coffee बढ़ जाएगा बटा, दूसरे goods को ते हैं, complimentary goods सब complimentary goods are those goods complimentary goods complimentary goods are those goods which jointly satisfy one demand which jointly satisfy one demand आगर मैं देख़े हो उन्हों, प्राइस जिसे ink को रेंगा, प्राइस ऑफ इंक बढ़ेगी या प्राइस ऑफ इंक तो supply of ink बढ़ जाएगा बढ़ जाएगा बढ़ जाएगा बढ़ जाएगा इसा क्यों होगा तो समझ ना, when दो मिट के लिए समझ अच्छी समझ अच्छी समझ रहेगा प्रडूसर, अब प्रडूसर वी बिए गलिंग अब प्रडूसर बढ़ अपर बढ़ देंगा जैसे ही इंक की प्राइस बढ़ जाएगा या बढ़ जाएगा इंक प्रोडूसर की बेचने के एच्छा क्या होगी जादा तो बिटाइ वही बात है अगर इंख सस्ती हो जाए घी तो इंख बिकम्स लेस्टेब फोडियुसर नाम यहीं की लेस्ट इंखतने करदेगा, तो परडियुसर इंख-पैन तरे मैं कि वहाँ बात है, प्रचाइब के बात करदेगा, प्रचाइब का नमें कि लिए अगर थैर उसका supply अभी कम करेगा वें प्राइज एक्सप्टिड ओफ गुड इंक्रीज तो प्रड्यूसर उसका supply आज नहीं करेगा उसको पता है कि आने वाले टाइम उसके बढ़ने वाले मैं पाथ यह थी shirts का 500 का stock पढ़ावा है अभी यह shirt 1000 को बिकती मुझे पता है थोड़े दिन में season आने वाला है और यह shirt 1200 की बिगी नहीं तो आप मुझे बता होगा है यह shirt आगे चलके महगी बिकने वाली है तो क्या मैं इनका supply आज करूँगा कि मैं इनका supply near future में करूँगा अगर मुझे पता है किसी चीज के भाव गिरने वाले कोई चीज और होण हूपित तो प्योग आदें है कि अब उसको पता है इसगों में बिगज़ तो बाद में तो भाव का ने वाले चंव मों मने उने Л आग उनलगए हान हरो कं उने वाले है चाश बिटा जी, जी का मतलब होता है बिटा गोल ऑच कहOb, कहमाना क्यासा है बिटा दो गोल होग़ाँ, एक होता है तुमारे पास प्र॑फिट मैंजिमाईजेशन आज प्र॑फिट मैंजिमाईजेशन अगर मैं तेंक तो बताऊँ मेरा गोल है profit maximization जैसे भी institute का गोल होगा profit maximization जैसे मैं Edison Hotel के बारे हम बात करूँ तो Edison Hotel का गोल है profit maximization मतलब वो charging high price and less supply है वो अपना supply हमचा कम रखेगा iPhone का गोल क्या है? profit maximization तो हमेशे उपनी price के रहे है ज्यादा और supply के रखेगा कम restricted supply रखेगा ताकि उसके पास वाली चीच सबके पास common ना हो उसको sales से मतलब नहीं है उसको मतलब है profit से on the contrary अगर मैं तुमको M.I.Phone के बात करूँ या Samsung की one gear गरूँ तो इस सब का गोल क्या होता है बेटा sales maximization ये चाहते हैं कि mobile बहुत सस्ता बिके धेंगे लेकिन सबके हाथ में होना चाहिए RELIANT का GEO का goal क्या था GEO का goal क्या था profit maximization की sales maximization sales maximization जीचो भला सस्ती भी के लेकिन सबके हाथ मोहनी चाहिए तो क्या बेटा Goal of effect करता है वहाँ Goal ofbeing såply effect करता है क्यूंकि जैसे ही अगर आपका गोल है profit जोग क्या होगा कम, अगर आपका गोल है sales में तो आपका supply है क्या होगा, जाथ अगर मैं तेको बोलो, आगे में पास है GP, इसना GP का मतलब क्या? Government policies. जोज़ए का government policies में क्या आता है, government policies तीन चीज़े आती है, अगर आपन बात करें गवर्मेंट पॉलिस में कीज़े अगी टेक्सिस सब्सिडीज एंड गवर्मेंट ग्रांट अब मझे एक बात बता जिसकी तरफ गवर्मेंट की पॉलिसी फेवरेबल है उस चीज का सप्लाय क्या होगा अगर मैं बात करो मीट की यह मीट का खेट है पनजाब में चरस अफीम उगाता है तो गवर्मेंट इससे टेक्सिस ज्यादा चार्ज करती है सब्सिटीज को कुछ देती नहीं और government ग्रांट सो कब्हीं कुछ मिलती नहीं तुम तो अफीम के खेट के चरस अफीम उगाता रहता है प्सक्लतिक नों दिख़ रहा है कि कांटेट्स के इसे ही एप तो अगर मैं बात करूं अगर मैं बात करंग अफीम के खेत के लिए अफीं के खेत के लिए कि गवर्मेंट की फैवरेबल है कि अंफैवरेबल है तो बेटा अंफैवरेबल है तो कुछ भी करके चरस, अफीं और गांजे का supply बành नहीं सकता है गुजरात में लिक्र का supply बành नहीं सकता अंपाउ मैं शरीफ हूँ, मेरा खेट है वीट का, मैं अनाज उलाता हूँ, मेरे देश की दर्ती, सोना उगले, तो अब मैं को बता हूँ, मैं वीट उगा रहा हूँ, मैं राइस हुगा रहा हूँ, तो गवर्मेंट मुझ पर टेकसेस चार्ज ही नहीं करती है, मैं को बहुत सारे सब् गर्वर्मेंट ग्रांट्स मिलीवी में को लाग होगी, तो ऐसे में क्या मेरा सप्लाय बढ़ जाएगा, हाँ, बोलो कि डौर तो नहीं आता, चले, अब जब बात करें, टी की, तो टी,